हेलो फ्रेंड, आज के इस सेशन में हम Hexagonal सिस्टम के point group के बारे में दोस्तों डिटेल स्टडी करने वाले हैं। Generally hexagonal system is divided into two group, one is hexagonal group, another one is trigonal group. तो दोस्तों यहाँ पे हम दोनों को ही स्टडी करेंगे। तो Hexagonal सिस्टम में जितने भी होते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपको चार एक्सिस मिलेंगे, A one axis, A two axis, A three axis and C axis. दोस्तों ये जो चार एक्सिस होते हैं दोस्तों, तीन एक्सिस यहाँ पे इक्वल होते हैं, A one, A two and A three are generally horizontal axis, horizontal axis जो कि इक्वल होते हैं दोस्तों। और जो सी एक्सिस होता है ये वर्टिकल वाला, ये दोस्तों ये जो वर्टिकल होता है ये दोस्तों आपको अनइक्वल मिल जाएगा। ये सभी, सभी जो एक्सिस होते हैं A one, A two, A three, सभी एक्सिस दोस्तों इक्वल होते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको सी एक्सिस दोस्तों अनइक्वल देखने को मिलेगा। दोस्तों A one axis is always perpendicular to C axis, A two axis is perpendicular to C axis and A three axis also perpendicular to C axis. Next हम देखते हैं ये जो Hexagonal सिस्टम में जो point group होते हैं दोस्तों, पहला हाथ आता है हमारा सिक्स, टेट्रागोनल सिस्टम में जैसा ही था। उसके बाद दोस्तों six bar, six bar two M, six M M, six by M, two by M and two by M. दोस्तों यही है hexagonal system, six, six bar, six bar two M और एक होता है दोस्तों सिक्स टू टू। ओके, यहाँ पे दोस्तों ये जो फास्ट नंबर है यहाँ पे इसको आप एक्स बोल सकते हैं, ये आपका वाई हो सकता है, ये आपका जेड, एच के एल भी बोल सकते हैं, एक्स वाई जेड। दोस्तों ये जो एक्स इंडिकेट करता है दोस्तों सी एक्सिस को इंडिकेट करता है, और ये जो वाई यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों हॉरिजॉन्टल जो तीनों A one, A two, A three axis होते हैं इनको ये इंडिकेट करता है, ए वन, ए टू और ए थ्री एक्सिस को इंडिकेट करता है। और दोस्तों ये हमारा D one axis, D two and D three जो हमारा डायगोनल सिमेट्री को ये इंडिकेट करता है। दोस्तों ये डायरेक्टली हॉरिजॉन्टल एक्सिस में ए वन एक्सिस के द्वारा जो आपको सिमेट्री एलिमेंट मिलता है दोस्तों, ये एक सेंटर ऑफ सिमेट्री को इंडिकेट करता है सी एक्सिस, ये एक और ये दोस्तों तीन सिमेट्री प्लस ये तीन symmetry, total seven number of आपको यहाँ पे सिमेट्री देखने को मिल जाएँगे दोस्तों। तो पहला वाला सी को इंडिकेट करता है दोस्तों, हम सिक्स को जब भी ड्रॉ करेंगे और सिक्स टू टू को हम जब भी ड्रॉ करेंगे ये दोस्तों सी एक्सिस को इंडिकेट करता है। ओके, ये किसको इंडिकेट करता है दोस्तों, A one, A two and A three को। ये किसको इंडिकेट करता है दोस्तों, D one, D two and D three को ये दोस्तों इंडिकेट करता है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम देखते हैं कि Hexagonal सिस्टम में कैसे हम मतलब कि point group notation draw करते हैं तो पहला आएगा सिक्स का। सिक्स कैसे ड्रॉ करेंगे दोस्तों? ये इंडिकेट करता है सिक्स नॉट नॉट मतलब ये हमारा सी एक्सिस को इंडिकेट करेगा, ये हमारा A one A two and A three को इंडिकेट करेगा दोस्तों, ये हमारा D one D two and D three को। लेकिन ये दोनों तो नहीं है यहाँ पे ओनली ये ही एक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सिक्स का। यहाँ पे स्टेरियो नेट प्रोजेक्शन हम ड्रॉ करते हैं। ये दोस्तों हमारा सिक्स का सी एक्सिस हम ड्रॉ कर रहे हैं। ओके ये सी एक्सिस हो गया दोस्तों, ये देखिए सी एक्सिस हो गया। तो सी एक्सिस दोस्तों सिक्स फोल्ड बोल रहा है सी एक्सिस सिक्स फोल्ड हम यहाँ पे A one A two axis draw कर देंगे दोस्तों, ये हमारा ए वन हो गया। ओके ये हमारा ए टू हो गया दोस्तों, ये हमारा ए टू एक्सिस हो गया। आप लिख भी सकते हैं ए वन ए टू ये दोस्तों सी एक्सिस यहाँ पे दोस्तों आपका ए थ्री एक्सिस भी हो गया, ये आपका ए थ्री एक्सिस ओके ये आपका ए थ्री एक्सिस कहने का मतलब ये आपका प्लस ए वन है दोस्तों, इससे 120 डिग्री रोटेट कर सकते हैं। ये दोस्तों प्लस ए टू एक्सिस ये दोस्तों आपका प्लस ए थ्री तो ये दोस्तों आपका माइनस ए थ्री एक्सिस है। ओके और यहाँ पे आप नोटेशन अगर देना चाहते हैं तो हर सिक्स फोल्ड नोटेशन देंगे दोस्तों, हर 60 डिग्री पे यहाँ पे आएगा, हर 60 डिग्री पे रोटेशन करेगा और सेम इक्वल फेस दोस्तों यहाँ पे रिपीट करेगा। ओके यही है दोस्तों हमारा हेक्सागोनल का सिक्स। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए दोस्तों हेक्सागोनल यहाँ पे एक पिरामिड देख सकते हैं जो कि ओपन फॉर्म में है दोस्तों। वहां पे दोस्तों सिक्स फेस है, यहाँ पे दोस्तों आपको तीन देखने को मिलेगा और पीछे में दोस्तों तीन देखने को यहाँ पे मिलेगा। दोस्तों ये जो सिक्स फेस आप देख रहे हैं, इसको आप सी एक्सिस से रोटेट करेंगे तो एक फेस दोस्तों हर सिक्सटी डिग्री में रोटेशन देखने को मिलेगा। ओके, ऐसा ही दोस्तों सिक्स बार, लेकिन सिक्स बार में थोड़ा आपको कंफ्यूजन देख सकते हैं यहाँ पे। सिक्स बार मतलब कि हर 60 डिग्री रोटेट करेगा उसके बाद दोस्तों इन्वर्टेड हो जाएगा, हर 60 डिग्री रोटेट करेगा उसके बाद दोस्तों इन्वर्टेड हो जाएगा। ओके, तो सिक्स बार को हम कैसे करेंगे दोस्तों, इसका एक ट्रिक याद रख, रख लीजिए। सिक्स बार को थ्री बाई एम करके हम करते हैं दोस्तों, तो हम सिक्स बार को करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों सिक्स बार, यहाँ पे six bar three by M करके हम करते हैं इसको। ओके, इसका मतलब क्या है दोस्तों, सिक्सटी डिग्री रोटेट करेगा और इन्वर्टेड हो जाएगा, सिक्सटी डिग्री रोटेट करेगा इन्वर्टेड, तो दोस्तों थ्री बाई एम जैसा ये फिगर बनेगा। तो हम यहाँ पे सी एक्सिस ड्रॉ करते हैं। ओके, सी एक्सिस ड्रॉ करते हैं, सी एक्सिस लेकिन क्या है सिक्सटी डिग्री यहाँ पे मतलब कि बार दिया हुआ है, तो दोस्तों यहाँ पे रोटो इन्वर्जन हो, रोटो इन्वर्जन का हम दे देंगे दोस्तों, इसको हम कर देंगे थ्री बाई एम। ये हमारा roto inversion C axis draw हो गया दोस्तों। थ्री बाई एम जैसा ही हम करेंगे, थ्री बाई एम का मतलब सी एक्सिस दोस्तों परपेंडिकुलर। देखिए दोस्तों यहाँ पे ये हमारा परपेंडिकुलर के कारण ये जो एक्सिस सी एक्सिस है दोस्तों सॉलिड लाइन हो जाएगा, ये सॉलिड लाइन हो गया। यहाँ पे आप A one A two draw कर सकते हैं, ये आपका ए वन हो गया दोस्तों, ये आपका ए टू हो गया, ओके, और ये आपका ए थ्री हो गया दोस्तों। ए वन, यहाँ पे मैं फिर से ड्रॉ करूंगा। ओके, ये थ्री बाई एम है दोस्तों, three by M solid line हो गया। ओके, क्योंकि बाई एम दिया गया है। इसके बाद दोस्तों ये रोटो इन्वर्जन दे दिए। इसके बाद ये हमने ड्रॉ कर लिए A one A two axis हमने यहाँ पे ड्रॉ कर लिए दोस्तों। इसके बाद दोस्तों थ्री बाई एम दिया गया है, तो हर 120 डिग्री में एक नोटेशन आएगा थ्री के कारण। बाई एम दिया गया है तो नीचे एक मिरर प्लेन है, तो इसके कारण दोस्तों आपको ऐसा ऐसा ड्रॉ करना होगा। ओके, ये दोस्तों आपका थ्री बाई एम का काम खत्म हो गया। सॉलिड लाइन के कारण आपको ऐसा ड्रॉ करने के लिए बोला गया था दोस्तों पिछले क्लास में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा दोस्तों। आप इमेज इसको देखिए दोस्तों, सिक्स बार, सिक्स बार दोस्तों ये रोटो इन्वर्जन दे दिए। एक देखिए ऊपर में तीन फेस है, सिक्स बार का मतलब ऊपर में दोस्तों तीन फेस आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ओके, और नीचे में भी आपको ऐसे ही तीन फेस देखने को मिलेगा दोस्तों, नीचे में भी आपको तीन फेस देखने को मिलेगा। तो यही है दोस्तों हमारा six bar is equal to three by M. उसके बाद दोस्तों हम सिक्स बाई एम को करते हैं, मतलब कि सिक्स बाई एम क्या है दोस्तों, hexagonal dipyramidal class. Six by M कैसे होगा दोस्तों, ऊपर में दोस्तों सिक्स फेस, फेस वाला आ जाएगा, नीचे में भी दोस्तों आपका सिक्स फेस वाला आ जाएगा दोस्तों। ओके, तो ये क्या है हेक्सागोनल, यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों हेक्सागोनल डाई पिरामिड। ये दोस्तों हमारा ट्राइगोनल डाई पिरामिड, ये दोस्तों हमारा हेक्सागोनल डाई पिरामिड। तो कैसे करेंगे, पहले हेक्सागोनल ड्रॉ कर लेते हैं, सिक्स ड्रॉ कर लेते हैं दोस्तों। सिक्स ड्रॉ करने के लिए हमारा ये आ जाएगा सिक्स, ये हमने ड्रॉ करेंगे। लेकिन यहाँ पे दोस्तों सॉलिड लाइन ड्रॉ करेंगे, बाई एम दिया गया है तो इसको हम कैसे, ये दोस्तों सी एक्सिस का काम हो गया, लेकिन बाई एम के कारण दोस्तों सॉलिड लाइन ड्रॉ करेंगे, सॉलिड लाइन ऐसे ड्रॉ करेंगे दोस्तों। ओके, उसके बाद दोस्तों A one A two draw करेंगे, ए वन ये, ये दोस्तों आपका ए टू, ये है आपका ए थ्री। ओके, तो ये यहाँ पे लिख सकते हैं ए वन, यहाँ पे लिख सकते हैं आपका one twenty degree notation A two, ये दोस्तों आपका ए थ्री, मतलब ये आपका माइनस ए थ्री। तो दोस्तों यहाँ पे आपने सिक्स बाई एम लिया गया है, तो हर सिक्स सिक्सटी डिग्री पे एक फोल्ड आता है। लेकिन दोस्तों सिक्स बाई एम के कारण नीचे भी एक है ना, ऊपर तो आपने सिक्स दे दिया, छह वाला बना लिया, नीचे भी तो आपको छह बनेंगे, छह बनेंगे, इसके कारण दोस्तों आपको ऐसा देना पड़ेगा दोस्तों। ये हो गया आपका सिक्स बाई एम। ओके, यही है दोस्तों फिगर सिक्स बाई एम, यहाँ पे आप देख सकते हैं सिक्स बाई एम कैसे यहाँ पे, ओके सिक्स बाई एम यहाँ पे इसके साथ आप कंपेयर कर सकते हैं। ऊपर में दोस्तों छह फेस है, नीचे भी दोस्तों छह फेस है, हेक्सागोनल डाई पिरामिड, तो एक दो तीन चार पांच छह। ओके, ये दोस्तों आपका सी एक्सिस। ओके दोस्तों आपको पूरा सिंपल से बनाता हूं फिर से।
क्योंकि पिक्चर थोड़ा यहाँ पे क्लियर रहना चाहिए। ओके, कहीं पे भी आप बनाएं पिक्चर थोड़ा आपको क्लियरली बनाना चाहिए दोस्तों। ओके, ये दोस्तों आप हमारा सी एक्सिस हो गया। उसके बाद हम ए वन एक्सिस बनाते हैं। ये हमारा ए टू एक्सिस, ये हमारा दोस्तों ए थ्री एक्सिस। ओके, ये minus A three, A one, A two और ये माइनस ए थ्री। दोस्तों यहाँ पे ये वाला सॉलिड लाइन होने के कारण ये देखिए दोस्तों, एक दो तीन चार पाँच छः, बस यही है हमारा सिक्स बाई एम। अब दोस्तों हम six two two six two two को करते हैं। सिक्स टू टू कैसे होगा दोस्तों, सिक्स टू टू दोस्तों सिक्स टू टू। पहले तो आपको याद रखना होगा ये सी एक्सिस को इंडिकेट करता है। ये दोस्तों A one, A two and A three axis जो कि यहाँ पे टू फोल्ड दिया गया है। यहाँ पे दोस्तों A one, A two, A three two fold दिया गया है। ये दोस्तों अभी D one, D two, D three, D one, D two and D three axis को ये इंडिकेट करता है, मतलब डायगोनल। तो यहाँ पे भी D one, D two, D three भी दोस्तों यहाँ पे टू फोल्ड है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहले सी का काम करते हैं। ये हमारा सी बाई एम तो नहीं दिया गया है, बाई एम नहीं दिया गया है दोस्तों, तो नीचे मिरर प्लेन नहीं होगा। ये हमारा सी का काम खत्म हो गया दोस्तों, जो कि सिक्स फोल्ड है दोस्तों। ओके, सिक्स फोल्ड हम यहाँ पे बनाते हैं। ओके, टेट्रागोनल होता तो फोर फोल्ड होता। यहाँ पे दोस्तों क्या है, सिक्स फोल्ड है। तो ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, हर सिक्सटी डिग्री में आपको सिक्स फोल्ड के कारण देखने को मिल जाएगा दोस्तों। ये दोस्तों आपका ए वन एक्सिस है, ये आपका ए टू है और ये आपका ए थ्री है दोस्तों, ये माइनस ए थ्री है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं टू है दोस्तों, मतलब कि टू फोल्ड। तो ए वन एक्सिस यहाँ पे टू फोल्ड। ओके, सभी एक्सिस दोस्तों आपको यहाँ पे टू फोल्ड देखने को मिलेगा। ओके, टू फोल्ड के कारण हम यहाँ पे दोस्तों इसको ही फोल्डिंग बनाएंगे। ये दोस्तों ऐसा होएगा, ये दोस्तों ऐसा होएगा, ये ऐसा, ये ऐसा, ये ऐसा, बस सिंपल। ये दोस्तों अभी तक हम सिक्स टू का काम खत्म कर लिए। अभी दोस्तों D one, D two, D three भी टू फोल्ड है, तो हम D one, D two, D three को भी हम ड्रॉ करेंगे दोस्तों। बीच में हम ड्रॉ करेंगे। अगर डी वन मतलब कि हम कॉर्नर से लिए हैं तो ए, हम एज से लेंगे दोस्तों। अभी एक, ये दोस्तों हमारा डी वन एक्सिस है। ओके, ये हमारा दोस्तों हर 120 डिग्री में लेंगे। ये दोस्तों हमारा डी टू एक्सिस है। ओके, और ये दोस्तों हमारा डी थ्री एक्सिस है। ओके, प्लस माइनस आप देख सकते हैं। तो ये हमारा दोस्तों टोटली Hexagonal सिस्टम का दोस्तों पूरा बन गया।
जहाँ पे आपको मिल जाएगा D one D two and D three के बारे में। ओके तो यही है दोस्तों, ये हमारा डी वन सॉरी ये D one D two and D three जहाँ पे टू फोल्ड दिया गया है दोस्तों, ये टू फोल्ड बना दीजिए टू फोल्ड ये भी दोस्तों टू फोल्ड है, ये दोस्तों टू फोल्ड बस यही हो गया दोस्तों आपका सिक्स टू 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 का काम। पहले सिक्स का काम करते हैं, जहाँ पे आपको सिक्स फोल्ड देना है, ये हो गया दोस्तों सिक्स का काम। देन दोस्तों A one A two A three then A one A two and A three two fold इसको आपने टू फोल्ड का काम कर, कर लिया दोस्तों, जहाँ पे आपको नोटेशन भी देना था A one A two A three पे भी नोटेशन देंगे दोस्तों। लेकिन D one D two D three में नोटेशन नहीं होगा, क्योंकि हर सिक्सटी डिग्री पे ही यहाँ पे सी एक्सिस के कारण नोटेशन आने वाला है। तो D one D two only आपको ड्रॉ करना है। डी वन ये देखिए दोस्तों D one D two and D three आपने ड्रॉ कर लिया, टू फोल्ड दे दिया, बस काम खत्म हो गया। ओके यही है दोस्तों प्रोसीजर वही फॉलो करना है। क्लियरली मैं बनाने की कोशिश करता हूँ, दो बार मैं एक पिक्चर को बनाता हूँ दोस्तों। ओके ये हमारा ये हमारा क्या हो गया दोस्तों, सिक्स सिक्स का काम अभी हम करते हैं, ये हमारा सिक्स का काम हो गया। यहाँ पे देखिए दोस्तों ए वन का काम हम यहाँ पे तमाम करते हैं। ये दोस्तों ए वन का काम, ये टू का काम, ये दोस्तों आपका ए थ्री का काम। दोस्तों फोल्डिंग देना है। ओके ये दोस्तों नोटेशन पहले दे देते हैं, लेकिन यहाँ पे दोस्तों सिक्स टू टू दिया गया है, तो इस टू के कारण यहाँ पे एक फोल्डिंग आएगा दोस्तों, यहाँ पे एक फोल्डिंग आएगा, यहाँ पे एक फोल्डिंग आएगा, यहाँ पे भी एक फोल्डिंग आएगा, यहाँ पे फोल्डिंग, यहाँ पे भी फोल्डिंग। इस फोल्डिंग के कारण मेरे दोस्त यहाँ पे ऐसे नोटेशन नोटेशन नोटेशन, यहाँ पे आपको ऐसे नोटेशन आपको देखने को मिलेगा। बस ये काम हो गया, सिक्स टू का काम तमाम हो गया। अभी दोस्तों अभी ये वाला टू का काम करना है, तो ये D one D two D three है, तो ये दोस्तों आपका डी वन एक्सिस है। ओके ये दोस्तों आपका डी टू एक्सिस है, ये आपका डी थ्री एक्सिस है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको टू फोल्ड भी देना है, ये यहाँ पे आपको क्या देना है दोस्तों, टू फोल्ड। ये दोस्तों ग्रीन कलर वाला D one D two D three में मैंने टू फोल्ड दे रहा हूँ। ओके ये दोस्तों एलिप्टिकल शेप में टू फोल्ड होगा, थोड़ा ध्यान रखिएगा दोस्तों। यही है सिक्स टू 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 का काम। अब हम देखेंगे सिक्स एम एम को कैसे करते हैं। सिक्स टू टू ये है दोस्तों, आपको इसको हम हेक्सागोनल ट्रापिजोहेड्रन बोलते हैं, लेकिन अभी हम करेंगे सिक्स एम एम। दोस्तों ये सी एक्सिस का काम, ये दोस्तों A one A two A three mirror plane है अभी, और एम दोस्तों D one D two and D three भी मिरर प्लेन है। तो पहले सी एक्सिस का काम करते हैं दोस्तों, हमारा सिक्स फोल्ड यहाँ पे ऐसे नोटेशन देते हैं, ये हमारा हो गया सिक्स फोल्ड का काम, यहाँ पे देखिए। ओके ये देखिए दोस्तों, ये देखिए सिक्स का काम तमाम हो गया। ओके, उसके बाद हम यहाँ पे नोटेशन देते हैं एक दो हर सिक्सटी डिग्री में यहाँ पे नोटेशन देते हैं दोस्तों। तो ये A one A two A three का काम हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए कि mirror plane A one A two और मिरर प्लेन, तो आप यहाँ पे मिरर प्लेन ड्रॉ कर सकते हैं। मिरर प्लेन ये होगा, ये दोस्तों आपका मिरर प्लेन, दूसरा मिरर प्लेन, ये दोस्तों ये ए वन ए टू, ये दोस्तों आपका A one mirror plane, A two mirror plane and A three mirror plane. Mirror plane बनने के बाद दोस्तों ये जो पॉइंट आपने यहाँ पे ड्रॉ किए थे, ये जो पॉइंट, ये, ये मिरर प्लेन के कारण यहाँ पे रिपीटेशन हो जाएगा दोस्तों। मिरर प्लेन जैसा मिरर इमेज फॉर्म करेगा तो मिरर इमेज आप ड्रॉ कर सकते हैं। ये देखिए सिक्स एम का काम हो गया हमारा, देखते देखते सिक्स एम का काम हो गया दोस्तों। अब दोस्तों D one D two D three draw करना है। ये दोस्तों एक डी वन, क्योंकि मिरर प्लेन सभी दोस्तों है दोस्तों, मिरर प्लेन के कारण डी वन हो गया। ओके, उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे डी टू ड्रॉ करेंगे। ये देखिए दोस्तों डी टू हमारा हो गया। ये दोस्तों हमारा डी थ्री, उसके बाद ये देखिए डी थ्री ड्रॉ हो गया। D one D two and D three, plus minus थोड़ा देख लेना। ओके, ये दोस्तों सभी मिरर प्लेन होंगे। पहले हमने क्या किया दोस्तों, सिक्स का काम कर दिया। ये देखिए दोस्तों सिक्स का काम कर लिया, एक एक पॉइंट देके। ओके, एक एक डार्क पॉइंट देके सिक्स का काम। उसके बाद दोस्तों A one A two A three में मिरर प्लेन था। मिरर प्लेन के कारण दोस्तों ये देखिए डबल डबल आ गया इमेज, यहाँ पे डबल, यहाँ पे डबल, यहाँ पे डबल, यहाँ पे डबल। उसके बाद लास्ट में दोस्तों M, M D one D two D three, ये दोस्तों तीनों मिरर प्लेन यहाँ पे ऐसे ही होंगे दोस्तों। ओके, यही है हमारा सिक्स एम एम। उसके बाद दोस्तों सिक्स बार एम टू, इसको हम ड्रॉ करेंगे अभी, मतलब कि स्टेरियोनेट में। सिक्स बार एम टू दोस्तों इसको हम थ्री बाई एम, जैसे कि सिक्स बार को थ्री बाई एम करते थे, इसको भी हम थ्री बाई एम लेके ही करेंगे दोस्तों। Three by M zero two M ऐसे करेंगे दोस्तों। थ्री बाई एम नोट, ये दोस्तों आपका सी एक्सिस को इंडिकेट करता है और ये आपका A one A two A three axis को इंडिकेट करता है। ये दोस्तों आपका D one D two and D three axis को ये इंडिकेट करता है। तो चलिए दोस्तों इसको करते हैं। थ्री बाई एम पहले ड्रॉ कर लीजिए, पहले भी हम ड्रॉ कर चुके हैं। थ्री बाई एम, ओके, ये आपका सी एक्सिस हो गया दोस्तों। लेकिन यहाँ पे थ्री बाई मतलब कि थ्री बाई ये एक रोटो इन्वर्जन है दोस्तों, रोटो इन्वर्जन का हमने पॉइंट दे दिया। थ्री बाई एम है दोस्तों, इसके लिए ये सॉलिड लाइन हो जाएगा, ये, ये वाला लाइन जो सॉलिड लाइन हो जाएगा, क्योंकि आपको सी एक्सिस में अगर बाई एम दिखता है तो दोस्तों ये सॉलिड लाइन हो जाता है। ये देखिए ये हमारा क्या है, सॉलिड लाइन, क्योंकि एक मिरर प्लेन परपेंडिकुलरली कट कर रहा है सी एक्सिस को। दोस्तों हमने सॉलिड लाइन बना लिया। अब हमें A one A two draw करना है दोस्तों। ये है हमारा ए वन एक्सिस, ये है हमारा ए टू एक्सिस ये है हमारा दोस्तों A three axis. Okay, A one, A two, A three, ये हमारा आधा काम हो गया। इस यहाँ तक हमने फिनिश कर लिया। लेकिन प्रॉब्लम यही है दोस्तों, थ्री बाई एम में थ्री बाई जो एम है ये दोस्तों यहाँ पे कुछ काम नहीं करेंगे, only D one D two D three को हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे दोस्तों। ओके, डी वन, ये देखिए टू एम दिया गया, एम दिया गया है दोस्तों, टू फोल्ड भी है, एम एम भी है, यहाँ पे फोल्डिंग भी देंगे दोस्तों, एम भी मिलाएंगे। ये आपका डी वन हो गया, ये दोस्तों आपका डी टू हो गया, ये आपका डी टू हो गया, ये आपका दोस्तों डी थ्री हो गया, ये आपका D one D two and D three हो गया, बस काम तमाम। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, नोटेशन देना है दोस्तों। जैसे ही A A one A two A three यहाँ पे नो जीरो है दोस्तों, ये एब्सेंट ही है, तो इसके कारण अभी नोटेशन हमें दोस्तों D one D two D three पे ही देना है। तो यहाँ पे अगर एक नोटेशन देंगे तो दोस्तों मिरर इमेज के कारण यहाँ पे भी आ जाएगा, ये जो मिरर इमेज है दोस्तों इसके कारण हर 120 डिग्री में आपको ऐसा ही देना है दोस्तों। ओके, यहाँ पे अगर देंगे तो यहाँ पे ऐसा बनेगा दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे भी अगर देंगे यहाँ पे ऐसा बनेगा। बस सिंपल देखिए दोस्तों, six bar M two only तीन नोटेशन आएंगे, एक दो तीन, A D one D two D three में दोस्तों। ये है di trigonal di pyramid. Okay, di trigonal di pyramid, कुछ काम करने का नहीं है दोस्तों, कुछ नहीं। ये दोस्तों पहले आपको सिक्स बार एम टू, इसको क्या बोलेंगे, बनाएंगे दोस्तों, three by M not two M. आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, क्योंकि इसको अगर करेंगे तो डिफिकल्ट होगा दोस्तों, तो इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं। सिक्स बार को क्या बोलते हैं दोस्तों, थ्री बाई एम। तो पहले थ्री बाई एम ड्रॉ करते हैं, ये हमारा हो गया three by M. Okay, three by M, ये हमारा हो गया थ्री बाई एम, ये रोटो इन्वर्जन हो गया दोस्तों। थ्री बाई एम में A one A two draw कर देते हैं, लेकिन A one A two A three तो एबसेंट ही है, ओनली नेम से हम ड्रॉ करते हैं। ये हमारा A one A two A three. लेकिन दोस्तों D one D two D three क्या है दोस्तों, टू एम। ये दोस्तों तीनों मिरर प्लेन हो जाएंगे, ये एक दो तीन, और मिरर प्लेन में टू फोल्ड एक्सिस भी है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों टू फोल्ड, ये देखिए टू फोल्ड, ये देखिए टू फोल्ड, ये देखिए टू फोल्ड हो गया। अब देखते हैं कि थ्री बाई एम दिया गया है दोस्तों, तो इसके कारण यहाँ पे एक नोटेशन आ गया, क्योंकि A one A two A three तो नहीं है, तो only D one D two D three पे ये नोटेशन देंगे दोस्तों। यहाँ पे एक आएगा, यहाँ पे एक आएगा दोस्तों, यहाँ पे एक आएगा। मिरर इमेज के कारण, ये मिरर इमेज है, मिरर इमेज के कारण ऐसे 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 फॉर्मेशन होगा। बस ये हो गया दोस्तों, सिक्स बार एम टू का काम हो गया। अब हम six by M, two by M and two by M को देखेंगे दोस्तों। अब हम six by M, Six by M, two by M and two by M को देखेंगे। ये सी एक्सिस, ये दोस्तों आपका A one, A two and A three, ये दोस्तों D one, D two and D three का इंडिकेट करता है। तो चलिए दोस्तों पहले सिक्स का काम करते हैं। ये हमारा दोस्तों सिक्स, लेकिन बाई एम लगा हुआ है दोस्तों, बाई एम के कारण सी एक्सिस के साथ एक मिरर प्लेन परपेंडिकुलर, तो दोस्तों यहाँ पे अभी एक सॉलिड लाइन होगा, सी एक्सिस अभी सॉलिड लाइन बनेगा दोस्तों। ये हमारा हो गया सी एक्सिस का लाइन। अब दोस्तों A one, A two, A three draw करेंगे। ये हमारा ए वन, ये हमारा ए टू, ये हमारा A three. Okay, A one, A two and A three, बस काम हो गया। अब दोस्तों ये क्या बोल रहा है कि बाई एम दिया गया है, A one, A two, A three एक मतलब कि सभी मिरर प्लेन में आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। तो ये दोस्तों सॉलिड डॉटेड लाइन के बदले में ये सॉलिड लाइन होगा, ये आपका सॉलिड लाइन हो जाएगा, ये दोस्तों आपका सॉलिड लाइन हो गया। ओके, और टू फोल्ड भी दिया गया है दोस्तों, आपको टू फोल्ड ड्रॉ करना है यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे टू फोल्ड, सब जगह दोस्तों टू फोल्ड हो गया। लेकिन यहाँ पे जब नोटेशन देंगे दोस्तों, सिक्स का काम तो हम आधे ही छोड़े थे, यहाँ पे नोटेशन देंगे ऐसे, यहाँ पे नोटेशन देंगे, यहाँ पे नोटेशन देंगे सिक्स का काम। लेकिन यहाँ पे देखिए मिरर प्लेन है, मिरर प्लेन के कारण दोस्तों यहाँ पे ऐसे आ जाएगा, ऐसे ऐसे, बस सिंपल सा, बस काम खत्म हो गया। अब दोस्तों D one, D two, D three भी ड्रॉ कर देते हैं। डी वन दोस्तों यही है, डी टू दोस्तों यही है, और आपका डी थ्री दोस्तों यही है। ये दोस्तों सभी टू फोल्ड आप देख सकते हैं, टू फोल्ड सब में होंगे दोस्तों, ये टू फोल्ड सब में होंगे। ओके, बस यही है दोस्तों, six by M, two by M and two by M का काम, और कुछ नहीं। देखिए फिर से मैं ड्रॉ कर रहा हूं, six by M, two by M and two by M. पहले तो सिक्स बाई एम ड्रॉ करते हैं दोस्तों। सिक्स बाई एम कैसे होता है दोस्तों, पहले सी एक्सिस ड्रॉ करते हैं, ये हमारा सी एक्सिस हो गया। उसके बाद दोस्तों सिक्स बाई एम, ओके, ये आपका A one axis. Mirror plane किस लिए दे रहा हूं आपको समझ में आ गया होगा, नहीं तो मिरर प्लेन अभी नहीं देते हैं दोस्तों, आधे ही छोड़ते हैं। ये आपका ए वन एक्सिस हो गया, ये आपका ए टू एक्सिस होता है, ये आपका A three axis. Six by M होगा तो क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे एक नोटेशन, यहाँ पे एक नोटेशन, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, बस हो गया। लेकिन यहाँ पे दोस्तों टू बाई एम दिया गया है, इसका मतलब A one, A two, A three axis are two fold with mirror plane. ये दोस्तों मिरर प्लेन भी है, ये दोस्तों तीनों मिरर प्लेन भी है और दोस्तों टू फोल्ड भी है। तो टू फोल्ड हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं, यहाँ पे टू फोल्ड ड्रॉ कर लेते हैं। और मिरर प्लेन अगर टू फोल्ड एक साथ अगर आ रहे हैं दोस्तों, मिरर प्लेन जैसा ही दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये वाला चीज मिरर प्लेन के कारण यहाँ पे ऐसा बन जाएगा, ये मिरर प्लेन के कारण यहाँ पे ऐसा बन जाएगा, ये मिरर प्लेन के कारण, रुकिए थोड़ा एक ही पेन में करते हैं, मिरर प्लेन के कारण ऐसा बनेगा दोस्तों, मिरर प्लेन के कारण ऐसा, बस six by M and two by M का काम खत्म हो गया। अब दोस्तों टू बाई एम बचा हुआ है। टू बाई एम ये D one D two D three को इंडिकेट करता है D one D two and D three को। ये दोस्तों आपका डी वन हो गया, ये आपका डी टू हो गया, ये आपका दोस्तों डी थ्री हो गया, बस। और टू टू फोल्ड दिया गया है, टू फोल्ड आप बना लीजिए, टू फोल्ड, बस काम खत्म हो गया दोस्तों। ओके, यही है दोस्तों six bar M, sorry six by M, two by M and two by M. ये देखिए दोस्तों figure, di hexagonal di pyramidal class. ऊपर में दोस्तों बारह फेस रहेंगे, नीचे में भी आपको बारह फेस देखने को मिलेंगे दोस्तों। ये सी एक्सिस, सी एक्सिस के कारण ये वाला आप देख सकते हैं, सी एक्सिस को वर्टिकली एक परपेंडिकुलर मिरर प्लेन कट कर रहा है, तो ऊपर में जैसा फिगर होगा नीचे में भी ऐसा ही फिगर होगा दोस्तों। ओके, अब हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ट्राइगोनल की तरफ हम मूवमेंट करते हैं। ट्राइगोनल में क्या है दोस्तों, यहाँ पे three, three bar three two three M three bar two M. दोस्तों ट्राइगोनल में थ्री है तो थ्री, थ्री वही सिक्स जैसा ही होगा दोस्तों, सेम रूल फॉलो करेगा। ये देखिए दोस्तों, हम सी एक्सिस को जो पहला एक्स वाई जेड होगा दोस्तों, ये सी एक्सिस को इंडिकेट करता है और ये A one A two A three axis को इंडिकेट कर रहा है। ओके, यहाँ पे डायगोनल एक्सिस इतना आपको देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों। तो ये जब थ्री एक्सिस थ्री को ड्रॉ करेंगे, कैसा करेंगे दोस्तों, ऐसा ड्रॉ करते हैं। थ्री को जब ड्रॉ करेंगे हम ऐसा ड्रॉ करते हैं, बस हो गया ड्रॉ। यहाँ पे दोस्तों ट्राइगोनल का नोटेशन देंगे, बस ये आपका ए वन एक्सिस है, ये आपका ए टू एक्सिस है दोस्तों, ये आपका ए थ्री एक्सिस है। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा कि हर 120 डिग्री में नोटेशन आएगा। वहां पे सिक्स में सिक्स फोल्ड था, छह बार आता था दोस्तों, यहाँ पे तीन बार आएगा, यहाँ पे एक आएगा, एक कहीं पे भी आप ले सकते हैं। ये वन है, ये टू है, ये थ्री है। ओके, उसके बाद दोस्तों ए वन इसको इस, अगर इस तरफ रोटेट करेंगे तो यहाँ पे एक नोटेशन आएगा दोस्तों। ओके, यहाँ पे दोस्तों एक नोटेशन आएगा। उसके बाद दोस्तों 120 डिग्री रोटेट कर लीजिए, यहाँ पे दोस्तों आपको एक नोटेशन मिलेगा। ओके, तो यही है दोस्तों A one A two A three. आप देख सकते हैं यहाँ पे थ्री में तीन नोटेशन आएगा, एक ये दोस्तों यहाँ पे तीन फेस है। ओके, यहाँ पे आपको कितना फेस देखने को मिलेगा दोस्तों, ये देखिए तीन फेस। आपको जैसे ही ये सी एक्सिस के द्वारा आप रोटेट करेंगे, सी एक्सिस के द्वारा आप जैसे ही रोटेट करेंगे दोस्तों, ये एक फेस है, ये बी और पीछे में एक सी फेस है। ओके, तो यही है दोस्तों हमारा थ्री। और आप देखेंगे दोस्तों थ्री बार, थ्री बार, थ्री बार कैसे होगा दोस्तों, हमारा थ्री बार ऐसे ही होगा दोस्तों, सेम।
ओके, लेकिन यहाँ पे ये देखिए हम थ्री बार ड्रॉ कर थ्री बार का नोटेशन दे दिए, यहाँ पे ऐसे ही थ्री बार होते हैं। ओके, अब दोस्तों A one A two draw कर लेते हैं। ये आपका ए वन, ये आपका ए टू एंड ये आपका दोस्तों ए थ्री है। यहाँ पे दोस्तों हम नोटेशन देते हैं। ये दोस्तों 120 डिग्री रोटेट, ये जो पॉइंट है 120 डिग्री रोटेट करेगा और दोस्तों इन्वर्स करेगा। ये दोस्तों इसको 120 डिग्री रोटेट करवाते हैं, यहाँ पहुंचेगा और इन्वर्टेड यहाँ पे होगा, तो ये ऐसा बनेगा दोस्तों। अगर इस इमेज को रोटेट करेंगे 120 डिग्री तो यहाँ पहुंचेगा, देखिए दोस्तों, और दोस्तों इन्वर्टेड होगा यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे ऐसा इमेज बनेगा दोस्तों। सेम इमेज को इसको हम रोटेट करेंगे 120 डिग्री यहाँ पहुंचेगा और इन्वर्टेड हो जाएगा यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे ऐसे दोस्तों इमेज बनेगा, इन्वर्टेड है क्योंकि इसका इन्वर्टेड, ये इसका इन्वर्टेड ऐसा। ओके, ये दोस्तों पॉइंट रोटेट करेगा 120 डिग्री और इन्वर्ट हो जाएगा यहाँ पे, तो दोस्तों यहाँ पे वो ऐसा बनेगा। दोस्तों यही पॉइंट दोस्तों रोटेट करेगा 120 डिग्री और दोस्तों इन्वर्टेड हो जाएगा यहाँ पे, तो दोस्तों यहाँ पे आपको ऐसा इमेज देखने को मिलेगा। यही है दोस्तों थ्री बार, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों थ्री बार। ओके, ये वाला इमेज देख सकते हैं, रोहम्बोहेड्रॉन कैल्साइट जनरली दिखाता है। अब हम करेंगे दोस्तों थ्री टू को, अब हम करेंगे थ्री टू को दोस्तों। ये हमारा सी एक्सिस को इंडिकेट करता है, ये हमारा A one A two and A three axis को इंडिकेट करता है। तो चलिए दोस्तों पहले थ्री का काम कर लेते हैं। ये हमारा थ्री है, ये हमारा थ्री है दोस्तों, ये हमारा थ्री फोल्ड सिमेट्री दे दी है यहाँ पे। ये दोस्तों हमारा ए वन है, ये हमारा ए टू है और ये हमारा दोस्तों ए थ्री है। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों हम क्या करेंगे कि हर 120 डिग्री में एक नोटेशन जाएगा। यहाँ पे इसका 120 डिग्री यहाँ पे होता है तो यहाँ पे बन जाएगा, इसका 120 डिग्री यहाँ पे, हर 120 डिग्री में नोटेशन दोस्तों बनेगा, तो यहाँ पे बन गया। इसका काम दोस्तों खत्म हो गया। अब किसका काम करना है दोस्तों, ये टू फोल्ड दिया गया है, ये दोस्तों टू फोल्ड दिया गया है, A one A two A three axis are two fold. यहाँ पे देखिए टू फोल्ड आप बना लीजिए, ये देखिए हमारा टू फोल्ड बन गया, ये देखिए दोस्तों टू फोल्ड हमारा बन गया। टू फोल्ड बनने के कारण ये जो इमेज है टू फोल्ड हो जाएगा दोस्तों। टू फोल्ड के कारण यहाँ पे ये दूसरा एक ऑल्टरनेट इमेज बनेगा दोस्तों, ये देखिए उसके ऑपोजिट में, ये देखिए ये हो गया थ्री टू का काम। ओके, यहाँ पे हमने थ्री का काम कर लिया, हर वन ट्वेंटी डिग्री में एक दो तीन बना दिया। उसके बाद A one A two axis two fold थे दोस्तों, टू फोल्ड ड्रॉ कर लिया। टू फोल्ड के कारण ये जो इमेज वहां पे एक बन रहा था ये दोस्तों दोबारा रिपीट हो जाएगा। ये दोस्तों क्या होगा, एक का दो हो जाएगा, एक का दो, एक का दो, बस काम खत्म हो गया। ये दोस्तों हमारा थ्री टू है। उसके बाद हम थ्री एम को ड्रॉ करते हैं दोस्तों, सेम है थ्री टू के जैसा ही, लेकिन यहाँ पे दोस्तों मिरर प्लेन है थ्री एम, ये सी एक्सिस, ये दोस्तों A one A two and A three. तो सी एक्सिस पहले ड्रॉ करते हैं दोस्तों, ये हमारा क्या है दोस्तों? सी एक्सिस ओके ये हमारा सी एक्सिस अब दोस्तों हम A one A two draw करते हैं, लेकिन ए वन ए टू यहाँ पे टू फोल्ड नहीं है थ्री टू था तो यहाँ पे ऐसे ऐसे हम ड्रॉ करते थे। ओके लेकिन यहाँ पे दोस्तों मिरर प्लेन है तो मिरर प्लेन के कारण दोस्तों यहाँ पे ये सॉलिड लाइन बन जाएगा। ये हमारा क्या होगा दोस्तों? सॉलिड लाइन ये हमारा सॉलिड लाइन ये हमारा तीनों सॉलिड लाइन बन जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों 120 डिग्री अगर होगा तो यहाँ पे एक पॉइंट होगा, यहाँ पे एक पॉइंट होगा दोस्तों 120 डिग्री में, लेकिन मिरर प्लेन के कारण यहाँ पे दोस्तों सेम इमेज यहाँ पे फॉर्मेशन होगा, सेम इमेज दोस्तों फॉर्मेशन होगा। ओके थ्री थ्री का काम दोस्तों इतना ही। ओके और एम का काम दोस्तों ये तीनों मिरर प्लेन हो जाएगा, बस काम खत्म। दोस्तों थ्री एम फिर से बता रहा हूं, देखिए थ्री का काम आप आराम से कर लीजिए, थ्री का काम आप यहां से इतना तक कर लीजिए। ओके ये आपका हो गया थ्री का काम। यहाँ पे आप पॉइंट दे देते थे, यहाँ पे आप पॉइंट दे देते, यही था ना थ्री का काम। अब दोस्तों मिरर प्लेन है, दोस्तों ये मिरर प्लेन बन जाएगा, ये देखिए ये मिरर प्लेन है, ये जो मिरर प्लेन है इनके कारण दोस्तों यहाँ पे ये वाला पॉइंट दोस्तों दोबारा रिपीट हो जाएगा, यहाँ से दोस्तों ऐसा आएगा, ऐसे आएगा, ऐसे आएगा, बस थ्री एम का काम खत्म हो गया। यहाँ पे देखिए दोस्तों थ्री एम, ये एक दो तीन, बस काम खत्म। यही देखिए दोस्तों, ये देखिए आपका डाई ट्राइगोनल पिरामिड पिरामिडल क्लास इसको बोलते हैं। अब हम देखेंगे थ्री बार टू एम का काम, three bar two M, three bar two M को हम यहाँ पे कैसे नोटेट करेंगे दोस्तों। दोस्तों ये हमारा ए सॉरी सी एक्सिस को इंडिकेट करता है, ये हमारा A one A two and A three, और ये हमारा D one D two and D three axis को इंडिकेट करेगा। तो चलिए दोस्तों थ्री बार को हम ड्रॉ करते हैं। ये देखिए हमारा थ्री बार हो गया। ओके ये हमारा थ्री बार पहले अभी हम कर चुके हैं। ये दोस्तों यहाँ पे एक नोटेशन दे दीजिए, बस ये काम तमाम हो गया हमारा थ्री बार का। ओके अब हम दोस्तों ड्रॉ करेंगे, ये हमारा ए वन एक्सिस है, ये हमारा ए टू एक्सिस है, और ये दोस्तों हमारा ए थ्री एक्सिस है। बस इसका काम तमाम हो गया। ओके देन हम A one A two A three पे टू फोर देंगे दोस्तों, A one A two A three पे टू फोर देते हैं। Okay A one A two A three पे टू फोर देते हैं। हाँ दोस्तों टू फोर दे दिया। तो दोस्तों A one A two A three पे थ्री का काम इतना ही होता था ना, इतना ही। टू फोल्ड के कारण दोस्तों ये ऐसा, ये ऐसा, बस ये ऐसा हो जाएगा। ओके उसके बाद दोस्तों एम भी है, ये दोस्तों D one D two D three को इंडिकेट करता है, तो हम डी वन, उसके बाद दोस्तों D two and D three, बस काम खत्म हो गया दोस्तों। बस यही है दोस्तों D one D two and D three.
यही है दोस्तों थ्री बार टू एम। तो फिर मैं फिर से इसको ड्रॉ करता हूँ part to part, three bar two M. कैसे थ्री बार का काम करते हैं दोस्तों, थोड़ा सा मैंने लास्ट में थ्री बार में थोड़ा गलती कर दिया, तो इसीलिए मैं इसको दोबारा करता हूँ, क्योंकि थ्री बार दोस्तों है, मैं थ्री जैसा कर दिया था वहां पे। ओके, आप प्लीज उसको फॉलो मत कीजिएगा। ये दोस्तों पहले थ्री का काम करते हैं। ओके, पहले हमारा थ्री ऐसा होता था, लेकिन थ्री बार के कारण ऐसा। दोस्तों यहाँ पे जो A one, A two, A three axis है, ओके, थोड़ा सा मैं यहाँ पे कट कर लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, हम थ्री बार ड्रॉ करते हैं। ये ए वन है, ये दोस्तों आपका ए टू है, ये आपका दोस्तों ए थ्री है। लेकिन थ्री बार के कारण यहाँ पे एक नोटेशन आएगा, तो हर 120 डिग्री में ऐसा ऐसा नोटेशन आ जाएगा दोस्तों। ओके, ये दोस्तों है, तो थ्री बार के कारण ये दोस्तों 120 डिग्री रोटेट करेगा या इन्वर्स करेगा, तो दोस्तों यहाँ पे ऐसा पॉइंट आ जाएगा। सेम पॉइंट दोस्तों, जैसे कि थ्री बार करते थे, ये दोस्तों यहाँ पे रोटेट करेगा, यहाँ, यहाँ तक रोटेट करेगा 120 डिग्री, और दोस्तों यहाँ पे इन्वर्टेड हो जाएगा। ओके, तो ऐसे बनेगा दोस्तों। ये इमेज दोस्तों कैसे इन्वर्टेड होगा, ये 120 डिग्री रोटेट करेगा एंड इन्वर्टेड यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों, ऐसा इमेज बनाएगा। ये दोस्तों 120 डिग्री रोटेट करेगा एंड ये हमारा इन्वर्ट होगा। ओके, ये यहाँ पे इन्वर्टेड हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे इन्वर्टेड। ये दोस्तों 120 डिग्री रोटेट करेगा और इन्वर्टेड यहाँ पे आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे ऐसा इमेज बन जाएगा। ये दोस्तों थ्री बार का काम हमारा खत्म हो गया। लेकिन आप दोस्तों टू भी है। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे टू का इमेज हम टू फोल्ड दे देते हैं, सब में टू फोल्ड दे देते हैं। तो यहाँ पे टू फोल्ड हो गया। तो टू फोल्ड के कारण दोस्तों यहाँ पे ये जो इमेज आप देख रहे हो, ये जो इमेज दोस्तों टू फोल्ड के कारण अपोजिट हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे ये जो इमेज है दोस्तों इसका अपोजिट हो जाएगा। तो ये ऐसे देखिए, ये जो इमेज है दोस्तों इसका अपोजिट हो जाएगा दोस्तों, ऐसे देखिए ये जो इमेज आप देख रहे हैं इसका अपोजिट हो जाएगा यहाँ पे। तो ये देखिए दोस्तों ये जो इमेज, ये जो इमेज है दोस्तों इसका अपोजिट ये देखिए। ओके, और ये जो इमेज है दोस्तों इसका अपोजिट ये देखिए। तो ये दोस्तों हमारा थ्री बार टू का काम हो गया। थ्री बार और टू फोल्ड दे दिया ना, थ्री बार टू फोल्ड का काम हो गया। अभी दोस्तों मिरर प्लेन, अभी हमारा मिरर प्लेन है, यही देखिए दोस्तों मिरर प्लेन, ये आपका डी वन, ये आपका डी टू और ये दोस्तों आपका डी थ्री। बस काम खत्म, यही यहां तक था दोस्तों। ये देखिए इसका नोटेशन देखिए। ओके, और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, और जो हेक्सागोनल स्केलेनोहेड्रल इसको बोलते हैं। ओके, ये दोस्तों स्टेरियोग्राफी प्रोजेक्शन इसका। तो आज के लिए हेक्सागोनल सिस्टम इतना ही। अगर कोई भी डाउट हुआ आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। थैंक यू दोस्तों।